उम्रा वीदा मुकम्मल गाइड 2024 उम्रा वीदा के लिए आनलाइन दर्खास कैसे दी जाए बिस्मिल्ला रह्मान रहीम अस्सलाम लेकों मौतरम सामीन अलपाक से दुआ है कि आप लोग हमेशा खुछ रहें और अगर आप पहली दफा उम्रा पर जाना चाते हैं और इसके बारे में आपको कोई भी तफसील मालूम नहीं तो ये वीडियो आपके लिए है तो मुकमल गाइड आपको इसमें मिलेगी किस तरह आप उम्रा के लिए वीजा अपलाई कर सकते हैं कौन कौन सी शरायत होते हैं और इसके लावा अगर आप ऑनलाइन दर्खास देना चाते हैं तो वो भी किस तरह हो सकता है अक्सर देखा गया है कि लोग जो है तूर अप्रेटर के जरी या इसके लिए जो अजरीन के जरी दर्खास देते हैं लेकिन बाद लोकात दोखह भी हो जाता है तो इसलिए वीडियो को लाइक करते हैं चैनल को सब्क्राइब कर लाइए इसलिए वीडियो को जब आप लाइक करेंगे तो अच्छी से अच्छी इंफरमेशन आप ज्यादा ज्यादा लोगों तक भी पहुंच तो पहुंचाने में आपका एम किरदार हो सकता है तो सबसे पहले देखें कि उम्रा होता क्या है गोर इसके कौन-कौन से मदरजात होते हैं सौधिय अरब में उम्रा का सफर करना दुनिया भर के मुसल्मानों के लिए एक गहरी रुहानी और सब्तीली का सफर है जैसा के 2024 में मुकद्स कोशिश शुरू करने में त्यारी कर रहे होते हैं गोर करने के लिए एक एम पहलू वीजा जा जिसको उम्रा हसल करना होता है तो इस जामे गाइड में आज मैं आपको इसके जरीए ये बताऊंगा के उम्रा वीजा के लिए दर्खास दिने का अमल किस तरह होता है तो इस बात को जगीनी बनाना कि आप इस गहर मुमुदी तजर्वे के लिए अच्छे दरह से बाखबर हैं और लेज रहें इसके लिए देखें एहलियत की दूरा से लेकर दर्खास के तरिका कार तक उम्रा वीजा को बनाने के लिए जरूरी मालमात कठी की गई हैं उम्रा वीजा हमवार और परिशानी से पाक दर्खास लेने के लिए आपने दो हजाब चौबिस के लिए इस मुकमल गाइड का जाज़ा लें और इसको आप तो जादकार उम्रा की बनियाद भी रखेंगे उम्रा वीजा होता क्या है सबसे पहले देखें और ऐसे अफराद के लिए ज्याता लच्छादार बनाता है काम वक्स एकते नदर आपको इसके लिए दर्खास देना होती है तो उम्रा वीजा अगर आप इस मुकद्द सुफर का अजाज करना चाहते है सुधर अरब की दर्ख से आपको एक उम्रा वीजा जारी के दुनिया भर के मुस्लमानों को मुकद्द शेहरों का दोरा करने की इजाज़त देता है तो मक्का और मदीना उम्रा की अदाइगी के लिए ये मुसाफरों को ममलकत सुधर अरब में दाखले की भी इजाज़त देता है और उन्हें मुकद्द शेहरों में मुक्तलिफ इबादात और इबारात करने की इजाज़त भी देता है तो उम्रा मुस्लमानों के लिए इतना कैम क्यों होता है क्योंकि हज़ और उम्रा के वजवात की बिना पर हर मुस्लमानों के लिए इंत्याई हैं होता है ये सफर अफराद को पैरवी करने की इजादत देते हैं हदर महुम्मद मुस्कफा स. अ. अ. के नक्षिक गदम पर चलने और अपने गुनाहों के लिए रुहानी तस्किया और माफी मांगने का जरिया भी होता है वो अलागे घर से राब्ता कैम करने का मौका भी फराम करते हैं मक्का में फाना काबा वो इसलाम का मुकर्दस्त्रीन मकाम और हच और उम्रा जुनिया भर के मुस्लमानों के दर्मियान चाहाद को फरोग देते हैं और जाती अकाद और खुद को बेतर बनाने की होसला वराई भी करते हैं तो मजमुवी तोर पर मुस्रम सामें इन देखें सौधियरब का ये गहरा रोहानी और मद्वी सफर है कुएथ है, इमान है, उमान या कतर के शेरियों के लिए ताहम अपरेल 2022 में सौधियरब की हकूमत की जाने से एक एहम अपडेट किया गया था कि सौधियरब की जाने से किये एहलान के मुताबिक वो फराद जिनके पास शेंगन, अमेरिका या बर्तानिय का दुरूस्ट वीजा है, वो आप किसी भी वाक्त उम्रा अदा कर सकते हैं बगहर किसी अलहदा की जुरुत के उम्रा वीजा तरखास लहादा आपको दरखास देने की जुरुत नहीं है अमरा से या आगर आपके पास शेंगन, वीजा है, यू से, यू एस या यू के का वीजा है अब देखें आनलाइन वीजा की तरखास आप किस तरह दे सकते हैं तो सबसे पहले देखें, पहली बार सफ़़र करने वाले हैं या इससे पहले भी हज्या उम्रा कच चुके हैं सौधयरब हासर करने के अमल को भी समझना है उम्रा विजा जरूरी है इसके लिए हम मैं महरणावान आपको बताऊंगा कि तर्खास के अमल में आपकी रहनुवाई भी रहाम करूंगा तो इस बात को यकीनी बनाता हुए कि आप 2024 में इस मुकद्स जो सफर होगा जाने के लिए अच्छी तरह से प्यार रहें आप विजारत खाज़ा की तरफ से पेश करदा इस सर्विस का इस्तमाल करते हुए ऑनलाइन उम्रा ची विजा के लिए दरफास दे सकते हैं जो ममलकट ने सोदेरब से बाहर के अफराब की दरफास देने की इजासत भी देती है उम्रा विजा अवसानी से आउनलाइन दरफास के अमल में शामल इकतामाद कौन-कौन से होते हैं सबसे पहले देखें आपने सरकारी जो वेब साइट होती है सोदी एरभ की उस पर जाता है जाना है सोदी एरभ की विजार अखाजा की सरकारी वेब पर तक रसाई है खासल करें जो आपको आउन लाइन फराम की जाती है उम्रावीजा सर्वेस जो है आप इस तक रसाई हासल कर सकते हैं इसके लगावा मतलूबा खिदमत को मुन्तखिब करने यह आपने उम्रावीजा हासल करना है मक्सूल सर्वेस का आप इंतखाब करना है उम्राविजा तर्खाज ये आमस्वार तर्खाज करने का आप्चन आपको वहाँ पर मासूल होगा इसके बाद आपको एक फार्म मिलेगा जिसको ए फार्म कहा जाता है वेबसाइट पर फराम करना एक फार्म को द्रूस और ताज़तरीन मालूमात के साथ मुकमल आपने करना है यानि अपना नाम, पता, ड्रेस बगएरा सब कुछ जो मालूमात होती है वो सारी आपने उसमें भरनी है फार्म में आम तोर पर आपको जाती मालूमात, पासपोर्ड आपके बास होना चाहिए उसकी तफ़िलात सफर की तारीखें है और सौधे रब में रहाइश के इंतजाम जैसी तफ़िलात भी तरकार होंगी इसके बाद देखें, आपने तरकार जमा करवाना है फार्म बनने के बाद वेबसाइट पर नामज़त पोर्टल के जरे तरकार अलेक्ट्रोनिक तोर पर जमा करवाए यह लौट करना जरूरी है कि विजारेट साज़ा की तरफ से कायम करदा मुझूदा तरिक अधार के लिहाज से मकसूस इकदामात और तकादे तक्रिबिल भी हो सकते हैं लहाद यह मुझार भी दिया जाता है कि सरकारी वेबसाइट देखें और फुराम करदा हिदायात पर अमर करें ताके दर्फास के काम्याब और मुझार अमल को यकीनी बनाया जाता करें अब देखें अमरा विजा जो ऑनलाइन होता है इसकी कीमत क्या होती है तो सौधी रभ में देखें अमरा विजा असर करने के लागत मुझतलिफ अमामल के बन्याद पर मुझतलिफ हो सकती है जबके सौधी स्वारत खाने के पास वीजा की प्रोसेसिंग के बगार फीज की पालिसी है लेकिन सौधी कंपनी को तरफ से फराम करता खिद्माज जो सहूलत फराम करती है वीजा की दरखास, अमल, मुंसलिक अखराजात के साथ भी आ सकता है तो ये अखराजात कंपनी पे जरीए किये के अखराजात और इस कोई कवरेज को पुरा करते हैं ये बात भी काबल जोर है कि फीज वसूल करने का ये रिवाज जुनिया भर में उम्रा और हज अचेंटू में आम होता है इसके लावा देखें सोधे अरब के जो टोरिस्ट होते हैं वीज़ा की उसकी कीमत कितना है S.A.R. सोधे अरब के सिहाथी वीज़ाव की लागत है जिसमें मुवलकत में क्याम की आपको 142 जुएस डालर आपको यानि 535 मुदत का इहाता करने वाली जामे सिहाथ इंशारल 30-20 में आपकी शामिल होती है S.A.R. मुवादल दोर पर आमदबर सिहाथी वीज़ा की कीमत होती है ये नोट करना में दूरू है कि वीज़ाव को 127 डालर या 480 अन हरेवर अपकुशन तमाम अफराद के लिए दस्याव नहीं होता है तो ये मकसूस कोमियत के पाबंदियों के साथ भी मशुरूत होता है वीज़ा की मेराद खतम होने की तारीख से ज़्यादा क्याम करने वाले S.A.R. की सुरत में यौमिया और उसे 30 में 100 फीसा जो है लागो होती है और बहुत से दूसरे ममालक के जो 26 यूएस डालर के तरीकों के बतारा होता है अगर वीज़ा की तरफास मुस्तरिद कर दी जाती है तो कोई रिकम की वासुई भी दस्याव नहीं होती अगर उम्रा पर जाने के लिए कौन कौन सी जुरुयात होती है तो इस तफर को हमवार और यकीनी बनाने के लिए आपके लिए उम्रा वीज़ा तरफास का तरिका का दस्तावज़ाद चमा कराना भी जारुद होता है तो उम्राविजा तरसाथ फार्म आपको नमदेद होता है वो मकमल करें उम्राविजा दुरूस्त और ताज़ा तरीन मालूमात के साथ तरसाथ फार्म को फिल करना है मुझूदा पासपोर्ट, तस्वीर, मतलुगा तस्विलास के साथ पासपोर्ट के साइज की हाल यह तस्वीर भी जो आपने पराम करनी है जुस्त पासपोर्ट, पासपोर्ट के साथ आपके पासपोर्ट में दर्वास जमा कराने की तारीख से कम अगम 6 माँ की मियाद भी होनी चाहिए नकाबले वाक्सी जो आपके परवास के टिकट होते हैं पेश्की परवास के टिकर खरी दे हैं और अपनी वीज़ा तर्सास के साथ बुकिंग का सबूत भी शामिल करना है खवातीन हुजाज के लिए रिष्टे का सबूत अगर काबल इतलाग हो तो खवातीन हुजाज को अपने महरं यानि शोहर है भाई है या वालिद के साथ अपने तालोग का सबूत भी फराम करना चाहिए काम किसी ग्रूप तंदीम के साथ सबस्करने वाली 45 यर्ज से जादा उमर के खवातीन हुजाज के लिए जरूर नहीं है कि वो मर्ग काथी हो या उपने तालोग का सबूत है इसके लावा देखें हेल्ट इंशोरिंस वोदेरब में आपके कदम के दुरान हेल्ट इंशोरिंस पालीसी का होना भी लाद में होता है इसके लावा देखें कोवर के लिए हाद से देखा जाए तो जो गर्दन तोर बुखार की वैसिनिशन का सबूत होता है गर्दन तोर बुखार की वैसिनिशन का सबूत भी हासल करें जो आपके सफर की तारीख से कम अगम 10 दिन पहले लगाई गी थी लेकिन इस रेखियम के तारीक से तीन साल से भी ज्यादा नहीं होने चाहिए और ये भी नोट करना जूरूरी है कि खायर मुस्लिम नामू वाले दर्फास जेंदान को अपनी मकामी, मसाजिद या इसलामी तंद्यमों से इदाफी दस्वेद फराम करने की जरूत भी पर सकती है जो उनकी इसलामी अकीदे की भी तक्सिर करते हो तो इस बात को भी यकीनी बना कर आपके पास हाले तस्वीर और मतलूबा दस्वाद त्यार रहें आप इटमार के साथ अरफास दे सकते हैं अमल को हमवार कर सकते हैं और काम्याब होने के मपानाथ को भी बढा सकते हैं महत्रम सामीन उमीत है वीडियो पसंद आई होगी और अच्छी इंफार्मेशन अगर आपको मौसूल हुई है तो आप इसको दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि अच्छी से अच्छी इंफार्मेशन ज़्याद ज़्यादा लोगों कर सकते हैं अलबा आपको आपको में नासर हो अलाफीश